दोस्तों इजराइल और हमास जंग अब इतनी ज़्यादा फैल चुकी है कि अब इस जंग में सीधे ही तौर पर Russia की एंट्री होने जा रही है और Russia को ये कदम आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है। आपसे भी ये बात जानते ही हो कि 7 अक्टूबर 2023 को हमास की तरफ़ से इसराइल के ऊपर अचानक से 5000 रॉकेट दाग दिए गए थे, जिसकी जवाबी कार्रवाई में इसराइल की तरफ़ से जब हमास के ऊपर एक्शन लिया गया तो जब से लेकर अब तक इजरायली डिफेंस फोर्सेस की तरफ़ से नॉर्थन गाजा को पूरी तरीके से खंडर में बदल दिया गया है। लेकिन आज अमेरिका की इंटेलिजेंट एजेंसी की तरफ़ से बताया गया है कि जो Russia का वैगनर ग्रुप है, वो सीधे तौर पर ही हिजबुल्लाह को अपने एयर डिफेंस सिस्टम भेजने वाला है। पहले जानते हैं कि ये वैगनर ग्रुप है क्या और बाद में जानेंगे कि वैगनर ग्रुप की तरफ़ से हिजबुल्लाह को अपने कौन से डिफेंस सिस्टम दिए जा रहे हैं। जो ये वैगनर ग्रुप है, ये Russia की प्राइवेट आर्मी है और इसी आर्मी के दम पर Russia की सेना ने यूक्रेन के बहुत से हिस्से पर कब्जा किया था, लेकिन युद्ध के दौरान वैगनर ग्रुप को जब अच्छे हथियार नहीं मिले तो वैगनर ग्रुप के लड़ाके लगातार मरने लगे थे, जिस कारण वैगनर ग्रुप के जो चीफ थे, जिनका नाम प्रिगोजिन था, उन्होंने ये फैसला ले लिया था कि हम Russia में तख्ता पलट कर देंगे। इसके लिए ये अपनी सेना को लेकर Russia की ओर रवाना भी हो गए थे, लेकिन बाद में बेलारूस के राष्ट्रपति यानी कि अलेक्जेंडर लुकाशेंको की तरफ़ से Russia और वैगनर ग्रुप के बीच नेगोशिएशन करा दिया गया था और बाद में वैगनर ग्रुप के चीफ बेलारूस चले गए थे, जिसके बाद अचानक से वैगनर ग्रुप के चीफ का प्लेन क्रैश हो गया और जभी से ही वैगनर ग्रुप Russia के अंडर में काम करता है। और अब अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ़ से बताया जा रहा है कि Russia अपनी प्राइवेट आर्मी के ज़रिए हिजबुल्लाह को अपना pantsir एस नाम का एयर डिफेंस सिस्टम देने की कोशिश में लगा हुआ है। और अगर ये डिफेंस सिस्टम हिजबुल्लाह को मिल गया तो ये इसराइल की सेना का जीना हराम करने वाला है, क्योंकि जो लेबनान के अंदर हिजबुल्लाह है वो सीधे तौर पर ही हमास की मदद करता है। और अगर ये डिफेंस सिस्टम हिजबुल्लाह को मिल गया तो Russia का एक भी फाइटर जेट फिर लेबनान के अंदर नहीं जा सकेगा, क्योंकि pantsir S one defence system की मदद से फिर ये काफ़ी आराम से कभी भी इसराइल के फाइटर जेट को तबाह कर देंगे। लेकिन Russia का ये कदम लॉन्ग टर्म में Russia को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुँचाने वाला है, क्योंकि इसराइल तो हैवी बॉम्बिंग करके जल्द ही इस युद्ध को खत्म कर लेगा। लेकिन इस युद्ध के खत्म होने के बाद जो इसराइल अब तक यूक्रेन को हथियार नहीं भेज रहा था, वो बाद में तुरंत ही यूक्रेन को अपने एडवांस हथियारों को भेजना शुरू कर देगा और ये Russia के लिए बहुत ही ज़्यादा घातक हो जाएगा, क्योंकि यूक्रेन की तरफ़ से लगातार इसराइल से डिफेंस सिस्टमों की मांग की जा रही थी, लेकिन उस समय इसराइल ने यूक्रेन को अपने डिफेंस सिस्टम देने से मना कर दिया था। और Russia की इस हरकत को देखते हुए अब आप ये चीज़ कंफर्म समझिए कि इसराइल की तरफ़ से 100 परसेंट यूक्रेन को अपने डिफेंस सिस्टम दिए जाएँ।
आपको क्या लगता है कि क्या Russia की तरफ़ से जो ये एयर डिफेंस सिस्टम हिजबुल्लाह को दिया जा रहा है, इस डिफेंस सिस्टम को देकर Russia सही कर रहा है, हाँ या फिर ना? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.